लास्ट क्लास तक आपने अध्या बारा अनुपात और समानुपात में प्रस्णा उली बारा पें 30 सब्दिक कुछ बातों को पस्टो कॉल किया था आज की क्लास में कुछ अन्या मातों को पस्टो कॉल करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला प्रस्ण है साइना तीन महीनों का 15,000 रुपे किराया देती है तो बताइए उसे वर्ष बरका कितना किराया देना होगा तो यह सारे जो सवाल है 12,500 में यह सारे एक नियम वाले हैं जिस पर हम पहले एक एक मान निकालते हैं और इसके बाद जितने ही कई का बोल जाए तो उसके लिए तो इसका गियम हमने सिखा था सबसे पहले दो रासियों का पता को तो दो रासियों को उनसी महीना और किराया अब ग्यात क्या करना है तो उससे वर्ष बनका कितना किराया क्या ग्यात करना है किराया और ता रुपे ग्यात करना है तो रुपे कहा रहेंगे तो जो ग्यात कर तो अब मैं पता है एक वर्स में कितने महीने होता है बार तो यहां वर्स की दिएगा क्या लिखेंगे बार तो महीना किराया ग्याद क्या करना है किराया तो किराया कहा रहेगा पीछे तो आगे क्या रहेंगे महीने तो पहली लाइन हो जाएगी क्योंकि तीन महीनों का किराया, नरह बहर परदर्द आ जाली है, यहां हम देखें किराया पीछ पूछे, महीना आगये, किराया पीछे क्यो है, क्युक millennials किराय गार कर ना है, दूसरी लाइअ महीन, इसलिए, और यहां में अएक आएगा पूरी लाइज से, इसलिए एक महिने का तिराया बराबर यहाँ जो लिखा तो वही आएगा और यहाँ जो चीज़ है यहाँ इसके बच्टे में चिली जाएगी क्यों जाएगी क्योंकि अबना फता है कि जब एक का मान निकाल ला हो तो भाग देते हैं आज तीसरी लाइफ हमें ग्याद करना है कितने का वर्च बर का तो वर्च में महीने केतने होते हैं बारा मारा महिनों का किरया क्या बारा की वाया तो हम लेख लेंगे चुकि एक वर्स बराबर बारा महिने होते है तो बारा महिने का किरया क्या होगा यहाँ जो लिखा हुआ था वो तो रहे गई और गुणा में आ जाता है अगली बार जो यहाँ लिखा होता है आट के सराइल करके अंसर राप्त कर लेंगे तो 3 बारा से कर जाएंगे 4 बार तो बचा क्या 15,000 गुणा 4 तो 15,000 गा जब आप 4 से गुणा करेंगे तो अबारे पास अस्वर आजाएगा 60,000 रुपे कितना आजाएगा 60,000 रुपे अतहां साइना को किराया कितना देना होगा? रुपे 60,000 देने होगा है वापा समझ लेते हैं इस सवाल को एक बार फिर से साइना टीन महीनों का किराया 15,000 रुपे देती है तो उसे वर्च बर का कितना किराया देना होगा कुछ सब्वालों वहां वह इंक इसके सबराइब कर लिए तो दो रासिया आएं महीने और एक किराया हमें गयात क्या करना है तो यहां लिखा है किराया गयात कि देявी एक किराया 0 करना है तो जो ग्याद करना है वो कहा रहता है पीछे इसका बतला आगे क्या रहीगी महीने तो तीन महीनों का किराया बराबर 15 अब एक महीने का निकार लाए तो पंद्रह अजय तो भाई रहेंगे यहां वाली रासी यहां बट्टे में आजाएगी अब पूछा कितला भी महीनों में बद्ध्यों तो आपने पता है एक वर्ष में 12 महीने होते हैं तो यहां 12 महीने का किराया बराबर यहां जाएगा 12 यह को वापस होई रहेंगा अज गुणा में आ जाएगे 12 अब 3 बारा से कार देंगे 4 बार 15 अजर का 4 से गुणा करेंगे 60 अजर तो इस प् प्रस्ट नम्बर दू राज्यू ने एक सो पचास रुपए में दस पैन खरी दे मनीज ने चौरियासी रुपए में साथ पैन खरी दे बताए जिसने पैन सस्ते में खरी दे राज्यू है जिसने एक सो पचास रुपए में दस पैन खरी दे और मनीज है उसने चौरियासी में साथ पैंट खरीदें। तो हमे बता रहें किसने सच्फने पैंट खरीदें तो यहां जो पैंट उसने खरीदे वो दस्त खरीदें। और यहां कितने खरीदें सत। अलूकास में भंकास wh開व ने Ol wolves क्या करेंगे राजुने एक पैंट कितने में मैं खरीदा वह निकाल के महाने एक कितने में खरीदा वह निकाल देगे और फिर बता देगे किसले सफा करेद है तो लाजू ने दस पैन खड़ी दे बराबार लाजू ने दस पैन कितने पर खड़ी दे है एक सो पचास रुबे इसलिए एक पैन का मुल्य बराबर एक पैन का मुल्य क्या होगा जो एक सो पचास है होगा दस पैन का है एक का कितना होगा भाग देदेगे तो हमारे बाद एक की वैल्य आ जाएगी 15 रुपे कैसे 0 से 0 कर जाएगा तो यहनिकी राजू ने जो एक पैन खड़ीदा उसके पंद्रा रुपे दिये, अब देखते हैं मनीज, मनीज ने साथ पेंट खरीदे, उसने साथ पेंट खरीदे हैं, क्योरियासी रुपेंट, इसलिए एक मेंट का मुल्य बराबर शाया करीए, इसमा च्षड़ीयासी पे भाग देएगे, साथ का, च्षड़ीयासी पे जब भाग देंगे, तो हमरे मेरे मैंस रुपे आ जाएंगे, 12, यानि मनीज ने एक मेंट के कितने रुपे दीए, 12, और जो राज्यु को उसने एक मेंट के क पंद्रफ सवाल पूछाएं ग्याद कीजिए किस ने है पैस सस्ता किस ने खरीदा तो सस्ता किस ने खरीदा तो मनीश या राजू मनीश ने तो आतो है मनीश ने मैं सस्ते खरीदी वापस अब लेते हैं राजू ने एक सो पचास रुपए के दस पैंट खरीदे मनीश ने 84 रुपए के साथ पैंट खरीदे तो बताओ किस ने सस्ता खरीदा सस्ता कौन खरीदेगा जिसने एक वस्तु का उनने कम दिया ओ तो राजू ने दस पैंट के रुपए दिये एक सो पचास तो एक का कितना दिया दस का भाग दे दीगे तो आगे रुपए पंदरा मनीश ने साथ पैंट के दिये 84 तो एक का कितना दिया भाग दे दीगे तो एक की वेलिवा जाएगी बारा तो अताव मलीक ने पैन सस्ते खरीदे बढ़ते हैं अगले प्रस्ते की तरह प्रस नमर तीन चार डर्जन केलों का मुलिया 180 रुपए है तो 90 रुपए में कितने डर्जन केले हैं कितने केले खरीदी जा सकते आफ तो दो राजिया एक तो डर्जन केले और या कह बुल्ल्या ग्याद का करना है केले तो केले का रहे पीछे लेकि अगर सवाल को पने हैं तो केले आगे है जब कि मुल्ल्य पीछे तो जब ऐसे कंडिसर जो चीजा में पीछे चाहिए वह अगर आगे हो जाए तो लाइंग को उल्टा पड़ेंगे अधा पीछे जालू करेंगे 180 रुपए में केले आते हैं बराबर लेकि यहां में केले ग्याद करने हैं और यहां है डर्जन तो हमें बता हैं एक aspect में कितनी वस्तूवे होती है 12 तो चाहर डर्जन में कितनी होगी फहले हमें अब वस्तूवे 레्र लिक्म Clone bearing हमें एक डर्जन जो होता है वे बार्रइ वस्तूवे के देवरे देखा यहां इसलिए चार जज़े किसके बराबर हो जाएगा तो इसको चार से गुड़ा कर लेगी यानि 48 वस्तु है यानि कि 48 केलों का बुल्य 180 रुपए है तो 90 रुपए में कितने केले आईगे तो अब हमें केले घंर करना है तो केले जो गयाद करता है वह रहता है पीछे लेकिर यहा आगे है तो इस лाइन को TS पुल्टा पड़ेगे, यानि यह पीछे से चल दो एक सो आर्टी रुपये में केली आते हैं बराबर, एक से रुपये में केली बराबर, गेली बराबर, ठो एक से रुपये में केली आता है? चार दूद हैs, वो अपने निकाल छूएं, अड- 138, अब वापस, हुई, एक जो लिखा हुआ था वही और यहां जो रासी ही वहां इसके मट्टे पे चली जाएगे और अब ग्यार कितने केले को करना है तो बोल आए कि 90 रुपए में कितने केले आएंगे तो यहां नभे रुपए आजाएगा 90 रुपए में केले बराबर तो यहां तो वापस आएगा और गुड़ा में आजाएंगे 90 अब इसको हम सराल कर लेंगे तो 0 से 0 कट जाएगा 9 से 18 कट जाएगे दो बार क्योंकि 9 के पाड़े में 18 दो बार आते नो आता है एक बार यहां तो कुछ भी नहीं बचा और यहां 2 का भाग दे देंगे जब हम 48 में तो दो से 48 कर जाएगा चौईस बाग तो कितने के लिए आजएगे च्यॉईस के लिए कितने के लिए हो जाएगे चॉईस के लिए तो अतवर लब्बे रुपे में कुल चॉइस के लिए खरीदे जा सकते हैं वापैस बदलेते हैं लाफ्ट बार चार दर्जे केलों का मुल्य 180 रुपे है तो 90 रुपे में कितने केले आईए तो सबसे पहले तो यार दर्जे दिया हुआ है तो उसको चेंज कर लो एक दर्जे 12 वस्तू के बरबर होता है तो चार दर्जे कितने वस्तू के बरबर होगा 48 वस्तू के अब देखो ग्यात क्या करना है केले तो केले का रहेंगे पीछे अगर सवाल को पढ़े तो केले आगे हैं और मुल्ले में पीछे जबके हमको यह पीछे चाहिए और यह आगे चाहिए तो यह कब होगा अगर लाइन को हम उल्टा पढ़ेंगे यहां से चालू करे तो मुल्ली आगे हो जाएगा और केले पीछे हो जाएगा तो लाइन को उल्टा पड़ा 180 रुपए में केले आते हैं बराबर 48 फिर वही एक रुपए में केला बराबर 48 और वह उसके चला जाएगा भाग में और लास्ट में 90 रुपए का ग्याद करना है करकी सवाल में दिया हुआ है दम्ने रुपए में कितने केले आएगे तो दम्ने आजाएगा गुड़ा में सरल करेंगे उत्तर आजाएगा चोइस के तो आज़की क्लास में अपना प्रसलावली मारापाई तीस समदी सभी बैतों को पुश्टों कल किया नेस्ट क्लास में हमें नए अध्याय का अध्या करेंगे तद्यवा